सीतापुर के गोंदला मऊ ब्लॉक के खालेगढ़ी के बुजुर्ग किसान किशोरी लाल ने रासायनिक उर्वरकों के अंधाधुंध प्रयोग से बेजान हो रही खेतों की मिट्टी को नया जीवन देकर जैविक खेती अपनाने का संदेश दिया है। कृषि विभाग की आत्म योजना में जैविक खेती कर वो खुद तो आत्मनिर्भर बने ही हैं, साथ ही उन्होंने अपने साथ कई युवाओं को भी रोजगार दिया है। इस व्यवसाय से उन्हें सालाना लाखों की इनकम हो रही है। प्रदेश के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने कृषक किशोरी लाल को ट्वीट कर उनकी सराहना भी की है। कृषक किशोरी लाल ने बताया कि पहले वो भी रासायनिक उर्वरक का प्रयोग कर खेती करते थे। खेतों में रासायनिक खाद व दवाओं के प्रयोग से उनकी फसल की पैदावार धीरे-धीरे घट रही थी, साथ ही स्वास्थ्य भी खराब होता जा रहा था। इसलिए उन्होंने कुछ नया करने की ठानी, जिससे कि उनका स्वास्थ्य भी ठीक रहे और फसल की पैदावार भी अच्छी मिल जाए। इस पर उन्होंने कृषि विभाग के अधिकारियों से संपर्क किया। वहीं से उन्हें केचुआ की खाद बनाने की प्रेरणा मिली। फिर क्या था, वो इस कार्य में जुट गए। किसान किशोरी लाल कहते हैं कि दो बरस पहले महज दस हजार रुपये से व्यवसाय शुरू किया था। केचुआ खाद या वर्मी कंपोस्ट खाद को व्यवसाय के रूप में अपनाकर उन्होंने पहले खुद को ऑर्गेनिक फार्मर के रूप में स्थापित किया। वर्ष 2016-17 में 6000 रुपये का अनुदान मिला था, जिससे उन्होंने सात बाई तीन वर्ग फीट गहरे गड्ढे में केचुआ की खाद तैयार की और इसका प्रयोग अपने खेत में किया। केचुआ खाद के प्रयोग से उस वर्ष उनकी फसल की अच्छी पैदावार हुई। अगले बरस यानी 2018 में उन्होंने अपने साथ स्थानीय व्यवसायी अनूप मिश्र का सहयोग लिया और 1000 वर्ग फीट में केचुआ खाद तैयार की। वह कहते हैं कि पिछले वर्ष 100 क्विंटल जैविक खाद बेची थी। बाद में उन्होंने अपने कारोबार में इजाफा करने के लिए कई युवाओं को भी अपने साथ जोड़ा। उनके साथ तीन बच्चे भी रोजगार से जुड़ गए हैं। उनका कहना है कि केचुआ खाद स्थानीय जिले के अलावा हरदोई, बाराबंकी, लखनऊ, लखीमपुर समेत कई जिलों के किसान खरीदकर अपने खेतों में इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे वो अच्छी फसल भी पैदा कर रहे हैं। इस वर्ष उन्होंने करीब 200 क्विंटल खाद 20 रुपए प्रति किलो के हिसाब से बेची है। वह कहते हैं कि वर्मी कंपोस्ट, जीवामृत, घनामृत, दशपर्णी आदि का व्यावसायिक उत्पादन कर उन्हें हर महीने पच्चीस हजार की आय भी हो रही है।
और किसानों को इसको जो है छूट पर मैं अभी पचास रुपये लीटर देता हूँ। ये बहुत बेहतर काम करता है, हमें कोई खाद डालने की ज़रूरत नहीं इसका स्प्रे करने से।
इसमें जो है गाय का गोबर, मूत्र और कच्चा दूध भर करके और सिंग जराव एक वो आता है चिकना पत्थर, वो इसमें साफ करके डालते हैं। और फिर इधर छः माह तक ये ज़मीन में गाड़ देते हैं, जहाँ पर पूरा वो सूर्य का प्रकाश और चंद्रमा का प्रकाश पड़ता है। छः महीने बाद जब निकालते हैं तो इसमें निकलता तो 25 से 50 ग्राम है, लेकिन वो एक ग्राम एक बीघे के लिए यानी एक एकड़ लिए पाँच ग्राम ही पर्याप्त होता है। खाद इतनी बढ़िया होती है, ये घोल करके पानी में स्प्रे कर देते हैं। एक तो फसल अवशेषों को सड़ा देता है और इसके साथ साथ ये ये कोई खाद न डाली जाए तो इसका स्प्रे करते रहना चाहिए फसल पे हर तीस दिन पर और बीस दिन पर, तो कोई खाद डालने की ज़रूरत नहीं है। इसी से पर्याप्त हमें पैदावार मिल जाएगी। ये सबसे सस्ती खाद होगी। गाय का गोबर मिला करके और गोमूत्र मिला करके स्प्रे करते हैं तभी हमें कोई रोग नहीं लगता है और हमें हमारे फसलों को टॉनिक के सिस्टम से उनको खाद मिल जाती है, उनका पोषक तत्व मिल जाते हैं, जिससे हमारी पर्याप्त फसल पैदा होती है और हमें कोई रासायनिक खाद डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
विषय वस्तु विशेषज्ञ अनुभव त्रिवेदी ने बताया कि किसान अपनी आय को रियल में कैसे दोगुनी कर सकता है, वह किस तरह से मॉडल बनाया जा सकता है जिससे किसान की लागत कम से कम लगे और उसकी आय ज्यादा से ज्यादा हो और साथ ही स्वस्थ भोजन भी मिल सके। इसको लेकर कृषि विभाग काम कर रहा है। उसी की कड़ी में विकास खंड गोंदला मऊ क्षेत्र के खालेगढ़ी गांव निवासी किशोरी लाल हैं, जिन्होंने वर्मी खाद का एक मॉडल बनाया है। वहां पर जैविक खाद के साथ साथ जीवामृत, घनामृत, दशपर्णी, गौमूत्र, बरसीवास आदि तैयार कर बेच रहे हैं। संदना से राजेंद्र सिंह की रिपोर्ट।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.